पोरा केवस में बांबू चिकन बहुत फेमस है और यह एक अनोखे तरीके से तयार किया फूड है जो यहां के गाओ के लोग बनाते है मैंने सुबा 8 बजे के आसपास की ट्रेन ली विशा का पत्नम से जो मुझे बोरा गुआलू नाम के एक स्टेशन पे छोड़ देगी यह इंडिया के सीनिक ट्रेन राइड्स में से एक है जो पचास से भी जादा टनल से गुजरती है और पहाडों के इतने सीनिक व्यूज दिखाती है स्यूरा बिश링 में राइड्सेशन पारे permitted because it's just one kilometer away from here so look at this beautiful view from here while walking it looks so beautiful with these hills at the back पोरा के उसमें बांबू चिकन बहुत फेमस है और ये एक अनोखे तरीके से तयार किया फूड है जो यहां के गाओं के लोग बनाते हैं यहां पे बांबू के बने एक्सेसरी जैसे बांबू कप्स भी मिलते हैं कर दो कर दो कर दो कि लोगा बनाते हैं बुकिंग काउंटर पे लंबी लाइन थी और तेज धूप भी चल रही थी पर थोड़ी देर में गेट्स खुल गए और अंदर जानी की एंट्री मिल गई ये इंडिया का वन ओफ दे लाजेस्ट केव है फो ये दिह दी रे लाजेस्ट के लाजेदेस्ट कावे लाजे गंडिय लुका वे राज़ी इस केव के दिवारों पे लाइट लगा कर इसे रोशन और आकशित करने की कोशिश की गई है कर दो सकता है केव एक्स्प्लोर करने के बाद मैंने यहां से आटो रिक्षा लिया रकू पहुशने के लिए जो यहां से 36 किलो मिटर्स था कि ही बाद मैं हाओ रिक्षा धन्रेब सक्वस्णास हिया रेरित । झाल झाल झाल